दोस्तो 26 जन्वरी 1950 को भारत का समिदान लागू हुआ था तब से 26 जन्वरी की तिती बेहत खास हो गई है दोस्तो हर साल इस दिन गर्तन दिवस्त यानि की डिपब्लिक डे के रूप में सेलिबेट किया जाता है दोस्तो हर साल 26 जन्वरी का कारिकरम राजपत पर आयुजित किया जाता है यहां भारत के राष्टपती राष्ट धच को फैराते हैं इस मौके पर हम आपको बताएंगे इस दिन से जुड़ी वो बाते जिनके बारे में तमाम लोग नहीं जानते इसलिए भारत का समिदान लागू करने के लिए भी 26 जन्वरी की तारीक को चुना गया था दोस्तो कि आपको पता है कि 26 जन्वरी 1948 में भारत के समिदान का पहला प्रारूप चर्चा के लिए प्रस्तुत किया गया था दोस्तो 4 नॉवंबर 1948 को चर्चा शुरू हुई थी और 32 दिनों तक चली थी इस दोरान 7,635 संसोदन प्रस्तावित किये गये थे और जिनमें से 2,473 पर विश्तार पूवक चर्चा हुई थी दोस्तो समिदान को अंतिव रूप देने के लिए 2 साल 11 महिने और 18 दिन का समय लगा था नंबर 3 दोस्तो कि आपको पता है कि समिदान को बनाने के लिए डॉक्टर बी आर अमेटकर की अध्धचता में एक मसाधा समीती नियुक्ति की गई थी मसाधा समीती का अंतिन सत्र 26 नॉमबर 1949 को समाप्ट हुआ था और सभी की समिदान अपनाया गया था 26 जनुरी 1950 को इसे देश पर लागू किया था दोस्तों कि आपको पता है कि 26 जनुरी को परेड के दोरान राष्टबदी को 21 तोपो की सलामी दिये जाने की प्रता है 21 तोपो की सलामी भारती सेना के 7 तोपो से दी जाती है जिने 25 पाउंडर्स कहा जाता है पहली सलामी राष्टिगान शुरू होती ही दी जाती है और आखरी सलामी ठीक 52 सिकंड के बाद दी जाती है दोस्तों कि आपको पता है कि समीधान की मूल प्रती को हिंदी और इंग्लिस में प्रेम बिहारी नरायन रायजादा ने लिखा था इसे लिखने में उन्हें 6 महीने का वक्त लगा था इस काम के लिए भारत सरकार द्वारा Constitution House में उनको एक कमरा आवंटित किया गया था दोस्तों कि आपको पता है कि प्रेम बिहारी नरायन रायजादा ने समीधान लिखने के लिए सरकार से कोई भी महंताना नहीं लिया था बस एक मांग की थी विए समीधान के हर पेज पर अपना नाम लिखेंगे और आखरी पेज पर अपने साथ अपने दादा जी का भी नाम लिखेंगे दोस्तों कि आप जानते हैं कि भारत का समीधान दुनिया का सबसे लंबा और सबसे विस्तित समीधान है समिधान के हर पेच को पेन बिहारी नरायन रायजादा ने खुपसूरल लिखावत और इटैलिक में लिखा है जब समिधान लागो हुआ तब इसमें कुल 395 में लेख और आठन सूचिया नहीं थी और यह समिधान 22 भागों में बाटा गया था दोस्तो 26 जन्वरी की परेट के दोरान हर साल किसी ना किसी देश के राष्ट धेच को अथिती की तौर पर बुलाया जाता है 26 जन्वरी 1950 को आयूजित पहली परेट में अथिती के रूप में इंडोनेसिया के राष्ट पती डॉक्तर सुकर्णो को आमंतृत किया गया था दोस्तो कि आपको पता है कि 1950 से 1954 तक गर्तन दिवस हमारो इर्विंड स्टेडियम जिसे अब नेशनल ले स्टेडियम भी कहा जाता है और किंग्स्वेल लाल किला और रामलीला मैडान तक आयूजित किया जाता था 1955 से गर्तन दिवस हमारो राजपत पर आयूजित किया जाने लगा 1955 में राजपत पर आयूजित पहले परेड में अथिती के रूप में पाकिस्तान के गवर्नर्ण जर्णरल मलिक गुलाम महमत को अमंतृत किया गया था नमबर 10 दोस्तों कि आप जानते हैं कि गर्तन दिवस तीन दिवसी राष्टीत योहार है जो कि 29 जन्वरी को बीटिंग स्ट्रीट समारों के साथ ही खतम होता है दोस्तों आसा करता हूँ आपको जानकारी पसंद आई होगी तो कमेंट करके जरूर बताएं और हम वीडियो के एक लाइक करें चैनल पर नहीं है तो सब्सक्राइब करें मिलते हैं किसे नहीं जानकारी के साथ तब तक के लिए नमस्कार